Hello family, good morning and welcome back to my channel family. आशा करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे, साथ में स्वस्थ होंगे।
हेलो।
तो देखिए आज का ब्लॉग मैं स्टार्ट कर रही हूँ हम लोग का जो चंदननगर स्टेशन है वहाँ से। हम लोग कहीं पे आज जा रहे हैं, हम मामुनी और रीतम। तो यहाँ पे देखिए रीतम अभी पैटिस खरीद रहा है। अभी घड़ी में बज रहा होगा सुबह का साढ़े आठ नौ। हम लोग कुछ भी खाना खाकर नहीं आए हैं, सुबह का नाश्ता भी नहीं की है, तो इसलिए रीतम पैटिस खरीद रहा है। और हम लोग को छोड़ने बापी आए हैं स्टेशन तक, हम लोग को ट्रेन बैठा देंगे, उसके बाद बापी चले जाएंगे। तो चलो आप लोग से बातें करते करते देखिए रीतम पैटिस खरीद लिया है और वो चिकन पैटिस खरीदा है। तो चलिए पहले बाबी मामुनी को देते हैं, उसके बाद हम लोग खाएंगे। कल रात से ही मुझे थोड़ा सा एसिडिटी प्रॉब्लम हो रहा था, इसलिए सुबह उठते ही मैं मेडिसिन ली हूँ एम्प्टी स्टोमक, तो इसीलिए मुझे कुछ भी खाने को मन नहीं कर रहा था फिलहाल। लेकिन रीतम को खाते हुए देखकर मेरा भी मुंह में पानी आ रहा है, तो चलिए मैं भी थोड़ा सा खा ही लेती हूँ। और रीतम मुझे पूछ रहा था कैसा लग रहा है, तो मैं उसको बता रही थी बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। और मैं जब खा रही थी ना, उसका ऊपर का जो फ्राई किया हुआ लेयर रहता है वो पूरा टुकड़ा टुकड़ा होकर मेरा मुंह के चारों साइड लग जा रहा था। तो देखिए ट्रेन आ गया है और हम लोग चढ़ भी गए हैं। और आज का ट्रेन में ना फैमिली बहुत ही ज़्यादा भीड़ हुआ है, आप लोग को तो देख के पता भी चल रहा होगा। आज संडे है फिर भी पता नहीं क्यों इतना ज़्यादा भीड़ हुआ है। बैठने का तो कुछ सीट हम लोग को मिला ही नहीं। और उधर देखिए मामुनी खड़े हैं और इधर देखिए हम और रितम खड़े हैं। और हम लोग जहाँ पे जा रहे हैं ना फैमिली, वहाँ पे जाने के लिए डेढ़ दो घंटा लग जाता है ट्रेन में। और पता नहीं हम लोग को सीट मिलेगा कि नहीं। अगर सीट नहीं मिलता है तो ऐसे ही खड़े होते हुए हम लोग को सफ़र करना पड़ेगा डेढ़ दो घंटा। तो फाइनली पौने दो घंटा सफ़र करने के बाद हम लोग उतर गए हैं जहाँ पे हम लोग आने के लिए निकले थे। तो हम लोग देखिए आए हैं धात्री ग्राम। तो इस स्टेशन का नाम है धात्री ग्राम। मैं थोड़ा सा आप लोग को ऐसे घूम घूम कर दिखा रही थी यहाँ का स्टेशन कैसा है कैसा नहीं।
तो ट्रेन में इतना ज़्यादा भीड़ था, मैं तो पूरा सैंडविच बन गई थी और मेरा पैर का हालत बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो गया है। मतलब एक लेडी थे, मतलब दीदी की उम्र में ही थे, तो वो दीदी इतना अच्छी थी, मेरा हालत देखते हुए वो अपना हस्बैंड को उठाकर फिर मुझे सीट दिलवा दी थी। तो मैं थोड़ा सा बैठ के आई, लेकिन मामुनी और रितम दोनों ही खड़े खड़े आए। तो हम लोग अभी उतर चुके हैं यहाँ पे धातीग्राम में। तो यहाँ से शायद टोटो में जाना पड़ता है।
तो चलिए टोटो में ही जाते हैं।
तो हम लोग जहाँ पे जा रहे हैं, मुझे तो कुछ रास्ता का अता पता है नहीं क्योंकि मैं फ़र्स्ट टाइम जा रही हूँ। तो मैं मामूनी से पूछ रही थी हम लोग को यहाँ से जाने में और कितना टाइम लगेगा। तो मामूनी ने बताया दस पंद्रह मिनट लगेगा टोटो में। तो देखिए हम लोग टोटो में बैठ भी गए हैं और टोटो में जल्दी पैसेंजर हो गया था, इसलिए टोटो छोड़ भी दिया है। तो अभी हम लोग जा रहे हैं। हम लोग की इधर क्या होता है ना फैमिली, जब तक कि ना टोटो में पैसेंजर भर जाए तब तक ये टोटो छूटता ही नहीं है। तो पूरा पैसेंजर लेने के बाद ही मतलब टोटो भरने के बाद ही लोग छोड़ते हैं टोटो। और हम लोग तो इसको टोटो बोलते हैं और बहुत जगह है जहाँ पे टुक टुक भी बोला जाता है। आप लोग क्या बोलते हो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो देखिए सुबह से निकल कर जर्नी करते हुए फाइनली हम लोग पहुँच गए हैं। और जैसे कि मैं आप लोग को बताई थी आज मैं फ़र्स्ट टाइम आई हूँ तो इसलिए मुझे कुछ भी पता नहीं है, मुझे घर भी पता नहीं है। तो इसीलिए रीता मुझे घर दिखाने के लिए देखिए आगे आगे जा रहा है।
तो फैमिली हम लोग आ गए हैं जहाँ पे हम लोग को आना था और हम लोग कहाँ पे आए हैं मैं तो आप लोगों को कुछ बताई नहीं हूँ। तो हम लोग आए हैं रितम के मौसी के घर, यानी कि मेरा मौसी सास के घर, मासी मुनि के घर। तो मैं यहाँ पे कभी नहीं आई हूँ, आज फर्स्ट टाइम आई। और रितम का तो खुद का मौसी है, वो तो बार बार बहुत बार आया है यहाँ पे। तो हम मामूनी और रितम ही आए हैं, बापी दीदा घर में है और माना भी उधर से आने वाली है और शायद मामा आएँगे, मतलब मेरा जो मामा ससुर है। और मजली मौसी भी आ गए हैं बहुत पहले, मतलब सवेरे ही आ गए हैं। तो हम लोग आज यहाँ पे रुकेंगे और कल शाम को शायद घर जाएंगे। तो पूरा दिन जो भी मैं करने वाली हूँ वही सब आप लोग के साथ थोड़ा थोड़ा शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे क्या क्या मैं करती हूँ। फ़िलहाल आते ही मैं दुतल्ला ऊपर में जो रूम है ना वहाँ पे आ गई हूँ ड्रेस चेंज करने। तो चलिए ड्रेस चेंज करके नीचे चलते हैं और थोड़ा थोड़ा मैं क्लिप दिखाऊंगी, ज़्यादा नहीं दिखा पाऊँगी क्योंकि फर्स्ट टाइम ऐसे आई हूँ ना, तो आप लोगों को तो पता ही होगा आप लोग का पिंकी बहुत ज़्यादा शर्माती है। तो चलिए नीचे चलते हैं। सामने देखिए रोड है, इसको शायद जीटी रोड बोलते होंगे। तो बहुत यहाँ से गाड़ी जा रहा है ना तो बहुत शोर भी हो रहा है। देखिए बस भी चलता है, ऑटो भी चलता है, टोटो भी चलता है, बाइक साइकिल, ये तो नॉर्मल सा आम सा बात है, तो ये तो चलता ही चलता है। और सामने यहाँ पे दो तालाब है, ये एक और उधर एक है। मैं ये सब बाद में दिखाऊंगी आप लोग को।
आते आते घड़ी में तो बज गया था दो। तो देखिए अभी हम लोग बैठ गए हैं लंच करने के लिए।
तो खाना खाकर अभी हम लोग आए हैं बगान घूमने। मासी मुनि लोग का जो बगान है वही बगान घूमने। पीछे पीछे देखिए रीता मारा है और मामुनी फिर मासी मुनि और माइमा जो लोग हैं वो लोग पहले आगे आगे जा रहे हैं। तो चलिए मैं थोड़ा सा आप लोग को दिखाती हूँ।
तो ये देखो सब लोग आगे आगे जा रहे हैं। सबसे पहले जो जा रहे हैं लाठी पकड़ते हुए वो है मौसा जी। मौसा जी का बहुत उम्र हो गया है, फिर भी हम लोग से लाख गुना स्ट्रांग है। ये जो इतना बड़ा सा बगान आप लोग देख रहे हो ना, ये पूरा बगान मौसा जी का है और उन्होंने ही देखभाल करते हैं। इस बगान में ढेर सारा पेड़ पौधा है, जैसे कि आम का पेड़ हो गया, लीची का, केला, खजूर, चलदा, ऐसे मतलब बहुत सारा पेड़ पौधा है। आधा का नाम तो मुझे आता भी नहीं है।
और बगान का एक साइड में ना एक छोटा सा घर भी बनाया गया है, जिसको हम लोग बंगाली में बोलते हैं कूड़े घर। तो यहाँ पे ऐसे ही बैठने के लिए शायद एक छोटा सा चौकी होगा, फिर चेयर वगैरह होगा। और यहाँ पे और एक इंटरेस्टिंग चीज़ है, वो है देखिए यहाँ पे है देसी मुर्गा। तो ये देखो कपड़ा और जाल देकर जो एक छोटा सा घर टाइप का बनाया गया है ना, तो इसके अंदर ही मुर्गा है। रुकिए मैं आप लोग को दिखाती हूँ, ये देखो। तो अभी देखिए रीता मोजो छोटा सा कूड़े घर में आप लोग को दिखाई ना, तो ही कूड़े घर में जाकर देख रहा है अंदर में क्या क्या है। तो मैं तो नहीं गई थी, बस वही जाकर थोड़ा बहुत देख रहा था। और इधर देखो एक लाइन से देखिए लंबा करके कितना सारा खजूर का पेड़ बैठाया गया है। इसका जो रस निकलता है ना, उससे खजूर का गुड़ बनता है। तो यहीं पे गुड़ बनाते हैं, साइड में एक जगह है, वहाँ पे चूल्हा भी बनाया गया है। उसको जाल देकर, मतलब चूल्हा में उसको आग देकर पका कर फिर गुड़ बनाते हैं। और ये जो पेड़ है ना फैमिली, इसका नाम मौसा जी ने मुझे बताए थे, लेकिन जैसे कि मैं वॉइस ओवर बाद में दे रही हूँ तो मैं अभी भूल गई हूँ। ये जो पेड़ है ना, इस बगान का सबसे महंगा पेड़ है और बहुत मजबूत भी है। मौसा जी बता रहे थे इसी पेड़ का काठ से बंदूक बनता है जो रियल वाला होता है। बगान तो खूब घूमे और वीडियो भी बनाए, लेकिन इधर देखिए चप्पल का हालत क्या हो गया है। कुछ दिन पहले बारिश हुआ था ना, तो इसलिए मिट्टी अभी गीला है, तो इसलिए देखिए चप्पल के नीचे पकड़ लिया है। और इधर देखिए मजली मौसी अपना अच्छा वाला चप्पल पहन के आए थे और देखिए नीचे मिट्टी पकड़ लिया है, तो इसलिए कटारे से छुड़ा रहे हैं। अभी हम लोग बगान से घर आ गए हैं और मैं आप लोग को थोड़ा सा घर दिखा रही हूँ बाहर से, मतलब आंगन से दिखा रही हूँ मैं। ये जो घर है ना, देखिए कितना बड़ा सा है और एक ही लाइन में है। एक ही लाइन में घर होते हुए भी दो अलग अलग कलर देख के आप लोग को तो पता चल रहा होगा ये दोनों भाई का घर है। तो जी हाँ, ये जो इधर का है ये है मौसा जी का घर, और साइड वाला जो है ना उधर का मौसा जी का शायद भाई लगते होंगे या फिर भैया लगते होंगे, मुझे उतना ज़्यादा नहीं पता, तो उनका ही घर है। घर का आंगन में देखिए ये सुंदर सा फूलों का पौधा मुझे दिखने को मिला, जिसका फूल बहुत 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 ही खूबसूरत सा लग रहा था मुझे। तब मैं मजली मौसी को दिखा रही थी ना कैसे अपना चप्पल से मिट्टी छुड़ा रहे थे, तो अभी देखिए मैं अपना चप्पल से मिट्टी छुड़ा रही हूँ। अगर ऐसे ही डायरेक्टली चप्पल धोने चले जाते तो फिर ये छूटता नहीं है, छूट जाता लेकिन बहुत लेट करता। तो इसलिए देखिए पहले मैं छुड़ा रही हूँ अच्छे से कटारी देकर, उसके बाद मैं चप्पल धो लूँगी।
तो बगान से घूमकर आके अभी हम लोग आ गए हैं छत पे और यहाँ से व्यू बहुत ही बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत सा दिखता है। और मैं मतलब दुतल्ला के ऊपर में आई हूँ, सोचिए कितना ऊंचाई में चढ़ी हूँ और बहुत ज़्यादा हाँफ रही हूँ। तो अभी मैं यहाँ पे आप लोग को थोड़ा सा व्यू दिखाऊंगी, उसके बाद मैं रील्स बनाऊंगी। पीछे देखिए, ये देखो बंदर बैठा है। <laughs> तो चलिए मैं आप लोग को व्यू दिखाती हूँ। सबसे पहले देखिए घर के सामने रोड है, जैसे कि मैं पहले भी आप लोग को दिखाई, तो कुछ इस तरह का दिखता है।
उधर देखिए पूरा खाली खेत, दूर दूर तक बस खेत ही खेत है। घर वगैरह कुछ भी नहीं है, बस खाली खेत है। शायद धान चास होता है उधर। इधर भी खेत है, इधर फिर भी एक दो घर है, लेकिन उधर तो एक भी घर नहीं है। ये देखो। से पीछे भी नज़ारा बहुत बहुत खूबसूरत सा है। रुकिए मैं आप लोग को दिखाती हूँ। ये देखो, ये है घर का आंगन। मैं नीचे से आप लोग को दिखा रही थी ना, तो वहाँ से खड़ा होके मैं वीडियो शूट कर रही थी। ये देखो, वो भी बगान मौसम सबके ही है। तो देखिए ये बगान, उधर देखिए कितना सारा खेत देखिए खाली खाली। अभी वहाँ पे प्याज और बैगन वगैरह बैठाया गया है। और ये सब मैं घर आप लोग को दिखाई थी नीचे से, तो ये सब ना मासी मुनि का जो जेठानी देवरानी होते हैं ना, वही सब का घर है। और ये ना मतलब पड़ोसी होता है ना, तो ऐसे ही घर है। और वहाँ पे देखिए फैमिली तीन चूल्हा, और चूल्हा का जो धुआं निकलता है ना, वो देखिए निकलने वाला जो जगह है वो देखिए एक ही है। रुकिए मैं आप लोग को जूम करके दिखाती हूँ। ये देखो कितना सुंदर है ना, मतलब तीनों चूल्हा में हम लोग खाना बना सकते हैं। और ऊपर से देखिए एक जगह बना हुआ है, तो वहाँ से धुआं निकलेगा, तो आँख में भी धुआं नहीं लगेगा। एक्चुअली ये सब क्यों बनाते हैं पता है, ये सब ना धान सिजाते हैं ना, मतलब धान से जब चावल निकालने का जो प्रोसेसिंग होता है, तो ये सब करने के लिए ये काम आता है।
तो अभी शाम होने को जा रहा है, फिर से हम लोग देखिए घूमने जाने के लिए निकल चुके हैं, हम, रीतम और माइमा। तो दीदा यहीं पे है, मतलब मेरा जो नानी सास है वो तो यहीं पे है मौसी के घर, तो उनका कुछ मेडिसिन लेना था, तो इसलिए माइमा जा रहे हैं, तो हम लोग भी जा रहे हैं साथ में। तो अभी देखिए हम लोग का मेडिसिन लेना हो गया है और अभी हम लोग आए हैं फुचका खाने। तो यहाँ पे मैं चटनी फुचका मंगवाई थी, क्योंकि मैं चटनी फुचका खाती हूँ, आप लोग को पता होगा। तो पानी वाला जो फुचका होता है ना, वो मैं बहुत रेयर, बहुत कम खाती हूँ। तो चाटनी फुचका जो बना कर दिया था ना, मैं क्या ही बताऊँ, बहुत ही बहुत ही ज़्यादा घटिया था। ऐसे घटिया फुचका में तो मैं कभी नहीं खाई हूँ। जितना ज़्यादा घटिया ये चाटनी फुचका था ना फैमिली, उससे लाख गुना अच्छा तो पानी फुचका था। मैं नहीं खाई थी, लेकिन चाटनी फुचका खाने से पहले रितम खाया था, तो ही बता रहा था बहुत यम्मी था, बहुत स्वादिष्ट था। उसके बाद देखिए हम लोग आ गए थे चाउमीन खाने, क्योंकि माइमा फुचका नहीं खाते हैं तो इसलिए वो नहीं खाए थे। तो हम लोग आए हैं चाउमीन खाने, माइमा चाउमीन खाते हैं इसीलिए। यहाँ पे भी गड़बड़ हो गया था, गोलमरीच का जो तीखा होता है ना, इतना ज़्यादा चाउमीन में गोलमरीच दिए दिए थे कि तीखा के मारे तो हम लोग खा ही नहीं पा रहे थे। लास्ट में जितना भी बचा खुचा था हम लोग पैक करवा के घर लेकर गए थे। तो आज है नेक्स्ट मॉर्निंग, सुबह सुबह देखिए मैं ब्रश कर ली हूँ और फ्रेश भी हो गई हूँ।
गमछा को देखिए दुपट्टा की तरह ओढ़ के बैठी हूँ और धूप सेक रही हूँ। एक्चुअली मैं ना दुपट्टा ले आना भूल गई हूँ और मैं जो गमछा लेकर आई हूँ ना वही ओढ़ कर देखिए बैठी हूँ अभी, क्योंकि मासी मुनि के घर में कोई लड़की है नहीं जिसका मैं दुपट्टा ओढ़ूँ तो इसलिए अब इसको ही मुझे दुपट्टा बनाना पड़ा। ये देखो लाठी पकड़ के जो मॉर्निंग वॉक कर रहे हैं, ये है मेरी नानी सास। उम्र हो गया है, तबीयत ख़राब है, फिर भी देखिए लाठी पकड़ के कैसे मॉर्निंग वॉक कर रहे हैं। और हम लोग को देखिए स्वस्थ होते हुए भी हम लोग अपना सेहत के ध्यान रखते ही नहीं है। सच में हम लोग का जो जनरेशन है ना, सब बच्चा लोग बहुत ज़्यादा आलसी हुए हैं। खैर देखिए अभी सुबह का नाश्ता भी बन गया है तो चलिए नाश्ता कर लेते हैं। नाश्ते में देखिए पूरी और घुगनी बना है। पूरी क्यों बना है आप लोग को तो पता ही होगा, रितम का फेवरेट है इसीलिए। और आप लोग को ये भी पता होगा मुझे पूरी अच्छा नहीं लगता है, इसलिए मैं दो ही पूरी ली हूँ और साथ में देखिए थोड़ा सा मूढ़ी ले ली हूँ। मैं अपना लाइफ में इतना बड़ा नींबू कभी नहीं देखी हूँ, इसको बोलते हैं गंधराज नींबू। पता नहीं कैमरा में कितना बड़ा दिख रहा है, लेकिन हकीकत में ये सच में बहुत बड़ा है। मैं फ़र्स्ट टाइम इतना बड़ा नींबू देखी। आज ही के दिन पापा का तबीयत खराब हो गया था, इसलिए मुझे कॉल आया था। तो हम लोग सब दोपहर का खाना खाकर जल्दी निकल गए थे घर जाने के लिए। और इसका बाद का मैं कुछ भी क्लिप नहीं ले पाई थी तो चलिए आज का ब्लॉग इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।